ये मोदी के जन्म की कुंडली है। जो स्थिति अभी है वही स्थिति 24 में रहेगी। गोचर के अनुसार भी मोदी के कुंडली में सीधे राजयोग बताता है। शुक्र मजबूत अवस्था में है जो चरित्रवान बनाता है। बृहस्पति मजबूत अवस्था में है।
आप देख रहे हैं SSI Tube, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। कहते हैं कि 2024 का बस अब कुछ ही घंटों बच गया है, उसके बाद हम लोग 2024 में प्रवेश कर जाएंगे। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर, नरेंद्र मोदी जी पर जब देखा जाता है तो उनका राशि, उनका भविष्य, उनका कैरियर राजनीतिक क्षेत्र में किस तरह रहेगा, ये तमाम तरह से आपको हम जानकारी देने के लिए आए। हम सीधे चलते हैं पंडित वंशवर्धन शर्मा से तमाम तरह के उनके जन्म से लेकर उनके स्थान और 2024 क्या 2024 का लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री बनने योग्य हैं या नहीं है, सीधे चलते इनके पास।
जी, प्रश्न तो बहुत अच्छा किया आपने, लेकिन नरेंद्र मोदी के 24 का भविष्य क्या होगा ये जानने से पहले ये जानना जरूरी है कि नरेंद्र मोदी हैं कौन, इनका जन्म कब हुआ, कहाँ जन्म हुआ, तभी तो कुंडली निकल के सामने आएगी और वर्ष के अनुसार उसका प्रतिफल दिखाई देगा। ये मोदी के जन्म की कुंडली है। 17 सितंबर 1950 को मोदी का जन्म हुआ और वो कुंडली है वाडनगर, गुजरात। ये कुंडली बताती है कि शुक्र और शनि का योग मोदी के चरित्र और निर्णय दोनों को प्रभावित करता है। चरित्र के मामले में ये शुक्र वर्गोत्तम है और वर्गोत्तम शुक्र बड़े प्रेम से बैठा कहाँ है? कर्म भाव में बैठा है। और कर्म भाव में बैठा हुआ शुक्र चरित्र को उत्तम बनाता है। ऐसे व्यक्ति पर चारित्रिक लांछन नहीं लगाए जा सकते हैं, परंतु ऐसा व्यक्ति जिद्दी तो होता है। जिसके लग्न में मंगल वृश्चिक राशि का होके बैठा हो, उसे सामान्य व्यक्ति की तुलना में निर्णय लेने में कम समय लगता है। उस व्यक्ति को निर्णय के लिए सोचना नहीं होता है। ऐसे व्यक्ति स्वतः स्फूर्त निर्णय ले लिया करते हैं। लेकिन ऐसे व्यक्ति में एक बात होती है कि ये धुन के पक्के होते हैं, जो एक बार सोच लेते हैं उसे करने में पूरा समय लगा देते हैं। जब तक वो पूरा नहीं होता है ऐसे व्यक्ति को सुकून नहीं मिलता है, चैन से बैठ नहीं पाते हैं। मोदी की कुंडली तो भी तत्काल यही बता रही है। अब शनि और मंगल कुंडली के अनुसार आपस में मित्र हैं। ये मोदी को खास करके आक्रामक बनाता है। मोदी का प्रभाव चारों ओर होगा। मोदी जिस जगह खड़े हो जाएंगे हर व्यक्ति उस ओर देखने का प्रयास करेगा कि यह मोदी क्या कह रहे हैं, क्या करने वाले हैं। मोदी के सामने किसी विरोधी की चल नहीं पाएगी और ये स्थिति 24 में भी रहेगी। जो स्थिति अभी है वही स्थिति 24 में रहेगी। गोचर के अनुसार भी मोदी का भविष्य 24 में बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। वर्तमान से ज्यादा बलिष्ठ होकर के मोदी सामने आएँगे, मोदी की शक्ति बढ़ेगी, इसमें संदेह की कोई गुंजाइश नहीं है। जो ये बताते हैं कि 24 मोदी के लिए अच्छा नहीं है, वो शायद अपनी बात कर रहे होंगे, क्योंकि 24 मोदी के लिए 23 से ज्यादा अच्छा होगा। सच तो यह है कि अभी से मोदी की स्थिति जैसे ही 21 में मंगल का महादशा प्रारंभ हुआ, ये मोदी के अपने ही राशि स्वामी का महादशा है और राशि स्वामी का महादशा चंद्रमा तो वहां नीच का हो जाता है और चंद्रमा नीच का हो जाने से थोड़ी सी परेशानी तो आती है। कहीं कहीं पर लोग विरोध में खड़े होते हैं, लेकिन बहुत लंबे समय तक वो स्थिर नहीं रह पाते हैं। और जितने कठोरता से, जितने आक्रामकता से अब तक 23 तक में, या ऐसा कहा जाए दूसरे शासन काल में मोदी ने जो भी निर्णय लिए हैं, उससे ज्यादा आक्रामक होकर के और उससे ज्यादा कठोर होकर के 24 में निर्णय लेने की स्थिति बनेगी।
क्या प्रधानमंत्री बनने का शुभ है?
इसमें कहीं संदेह ही नहीं है, बल्कि दूसरे अर्थों में ऐसा कहा जा सकता है कि मोदी ने जो गठबंधन बनाई है, जो कुछ दलों के साथ वो चलते हैं, उन दलों की प्रतिष्ठा और मर्यादा को ध्यान में रखते हुए उन्हें साथ में रखते हैं। मोदी को किसी को भी साथ में रखने की आवश्यकता नहीं है।
तो मजबूत स्थिति में रहेगा।
ये इतने मजबूत स्थिति में है, क्योंकि मोदी के साथ जो कोई भी अभी आने को चाह रहा है, जो कोई आने की इच्छा रखता है, वो अपने महत्वाकांक्षा में आना चाहता है। मोदी को किसी की आवश्यकता नहीं है और मोदी अभी से ज्यादा मजबूत होकर के 24 में शासन करेंगे। और मोदी के कुंडली में सीधे राजयोग बताता है। मोदी की कुंडली ये बताती है स्वेच्छा से वे प, वे पद छोड़ सकते हैं या मरणोपरांत वो पद से अलग होंगे, क्योंकि मोदी की कुंडली में राजयोग मरणोपरांत तक है।
जब तक जीवन है तब तक राजयोग है, वो स्वतः छोड़ देना चाहें तो ये संभव है, वो छोड़ दे सकते हैं। अन्यथा 24 मोदी के लिए स्वर्णिम समय है। इसमें किसी भी तरह से ग्रहों का दोष नहीं आता है। गोचर के दृष्टिकोण से भी ग्रह सारे बलिष्ठ हैं। बृहस्पति मजबूत अवस्था में है, शुक्र मजबूत अवस्था में है जो चरित्रवान बनाता है, बृहस्पति मजबूत अवस्था में है, निर्णायक क्षमता देता है, नेतृत्व क्षमता देता है। इसलिए मोदी के विषय में 24 कैसा होगा, इस प्रश्न की अब बहुत कुछ आवश्यकता नहीं रह गई है, क्योंकि मोदी के लिए 24 पिछले समय से ज्यादा अच्छा होगा, इसमें जरा भी संदेह नहीं है, बिल्कुल ये सत्य है।
देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर भविष्य बताए हैं 2024 का कैसे कैसा रहेगा उनका राशिफल। तो ये तो राशिफल के जरिए और एक बात मैं बतला देना चाहता हूं कि जनता जनार्दन ही सर्वोपरि होती है। जनता जनार्दन का मत कहाँ है वो तो वक्त ही बताएगा, लेकिन राशिफल जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। SSI Tube आप देखते रहिए। जय हिंद।